जय हिंद साथियों, आज जो हम बात करेंगे जो Patna civil court group C post requirement online form 2022 आया उसके बारे में। ओके, तो इसका सारा चीज़ जानेंगे, Age limit क्या है, Application fee क्या है, एप्लीकेशन कब से स्टार्ट हुआ है और लास्ट डेट क्या है। तो आइए सब पे एक एक करके बात करते हैं। तो सबसे पहले जो हम बात करते हैं कि इसका जो एप्लीकेशन जो है स्टार्ट हो चुका है 20 September 2022 से ही। ओके, और लास्ट डेट की अपना लोग बात करें तो लास्ट डेट जो है इसका 20 October 2022 तक आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। और इसमें जो है clerk, stenographer और court reader के लिए जो है आपको जो है आठ सौ रुपया Application fee लगेगा, जो कि general, BC, EBC, EWS category से जो बिलोंग करते हैं उनके लिए। और SC, ST जो है उनका जो है ओनली चार सौ रुपया लगेगा। ये सिर्फ clerk, stenographer और court reader का जो Application fee. अब आप, आप उन लोग जो है बात करते हैं पियून की Application fee की, तो पियून का जो है general, EWS, EBC, BC का जो है छः सौ रुपया है और SC, ST वालों का तीन सौ रुपया है। ओके, और जो है इसमें क्या-क्या पोस्ट है, क्या-क्या है, सारा पे हम लोग बात करते हैं। तो सबसे पहले जो है इसका हम बात करें तो इसमें जो है clerk, stenographer, clerk, ये सब का जो फॉर्म है। अब Age limit की बात करें तो पियून के लिए जो आपका एज है अट्ठारह से सैंतीस साल होना चाहिए, अदर पोस्ट के लिए इक्कीस से सैंतीस साल होना चाहिए और Age relaxation भी है। अब इसमें नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो clerk के लिए जो है तीन हज़ार तीन सौ पच्चीस वैकेंसी है। stenographer वालों का बात करें तो एक हज़ार पाँच सौ बासठ वैकेंसी है। court reader इसका जो डिपोजिशन राइटर की बात करें तो एक हज़ार एक सौ बत्तीस सीट है। और जो पियून ग्रुप डी का जो है उसका जो है एक हज़ार छः सौ तिहत्तर सीट है। अब आपको क्या-क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए, तो clerk, stenographer, court reader ये सब का जो है आप लोगों का बैचलर डिग्री होना चाहिए, ग्रेजुएशन होना चाहिए।
पोस्ट वाइज बात करें तो clerk के लिए जो आपका कंप्यूटर नॉलेज होना चाहिए, stenographer के लिए जो है आपका इंग्लिश में शॉर्ट हैंड होना चाहिए अस्सी वर्ड पर मिनट और हिंदी शॉर्ट हैंड होना चाहिए साठ word per minute. Typing English में होना चाहिए अस्सी वर्ड पर मिनट और हिंदी में तीस वर्ड पर मिनट। अब court reader राइटर की बात करें तो इसमें जो है आपका जो है टाइपिंग का जो है सर्टिफिकेट होना चाहिए इंग्लिश या हिंदी टाइपिंग का। और पियून का जो बात करें वो क्लास टेंथ रहेगा। ओके, तो आपको clerk, stenographer, court reader में जो है ग्रेजुएशन तो सब में कॉमन है, बीएससी आपका रहना चाहिए, मतलब बीएससी, बीए या फिर बीकॉम। और इसमें जो है पियून सिर्फ टेंथ लेवल से आप भर सकते हैं।